हेलो दोस्तों, pardesi flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि आप Muqeem Portal पर रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, अराइवल रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे सऊदी एंट्री से पहले, जो कि बहुत ही मस्ट है, बहुत ही ज़रूरी है। तो वो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। ये पोर्टल, ये वेबसाइट आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें कई सारे ऑप्शन आपको नज़र आ रहे होंगे। वैक्सीनेटेड विजिटर का आ रहा है, not vaccinated visitor, medical visitor, vaccinated resident, not vaccinated resident. तो ये सारे ऑप्शन आपके सामने दिख रहे होंगे। तो जो सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है वो है वैक्सीनेटेड विजिटर, यानी ये जो नए वीज़ा पर जा रहे हैं और वैक्सीन लगवा कर जा रहे हैं तो वो वैक्सीनेटेड विजिटर पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। और अगर उन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई है और नए वीज़ा पर जा रहे हैं तो not vaccinated visitor पर उनको रजिस्ट्रेशन करना है। मेडिकल विजिटर, ये मेडिकल वालों के लिए है। अगर आप इकामा होल्डर हैं, यानी आप छुट्टी पर आए हुए हैं, आपके पास इकामा है और आप वापस सऊदी अरब जा रहे हैं तो आपको वैक्सीनेटेड रेसिडेंट पर रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप छुट्टी पर आए हुए हैं, आपने वैक्सीन नहीं लगवाई है या फिर आपने गलती से कोवैक्सीन लगवा ली है और आप सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर, तो आपको not vaccinated resident पे रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है, तो ये रजिस्ट्रेशन आप किस तरीके से करेंगे, तो हम अब बात करते हैं जो छुट्टी पर आए हुए हैं, जो इकामा वाले हैं, उन्हीं की बात करते हैं कि उनको किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है। तो ये आपको दिख रहा होगा वैक्सीनेटेड रेसिडेंट, इसको आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये विंडो आपके सामने खुलकर इस तरीके से आ जाएगी। तो सबसे पहले कॉलम में आपसे मांगा जाएगा आपका इकामा नंबर और आपका डेट ऑफ बर्थ, दो चीज़ें मांगी जाएंगी। और इस पर लिखा भी होगा ये कि वैक्सीनेटेड रेसिडेंट रजिस्ट्रेशन है। ये इकामा होल्डर के लिए जो लोग छुट्टी पर आए हुए हैं, जो लोग वैक्सीनेटेड होकर सऊदी अरब जा रहे हैं, तो वो रजिस्ट्रेशन यहाँ पर करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपना इकामा नंबर इस वाले कॉलम में इंटर कर देना है। तो इकामा नंबर मैं इंटर कर देता हूँ, आपको दिखाता हूँ। इकामा नंबर आप यहाँ पर इंटर कर देंगे। उसके बाद नीचे वाले कॉलम में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। चलिए मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप ये रजिस्ट्रेशन करेंगे। ये बहुत ही मस्ट है, विदाउट रजिस्ट्रेशन आप एंट्री नहीं कर सकते हैं सऊदी अरब में। तो उसके बाद जब आप इकामा नंबर इंटर कर देंगे फिर आपको डेट ऑफ बर्थ की एंट्री करनी है। तो डेट ऑफ बर्थ भी मैं एंट्री कर देता हूँ। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ की एंट्री कर देनी है। उसके बाद जैसे ही डेट ऑफ बर्थ आप एंट्री कर देंगे, नीचे आपको ये दिखेगा I am not robot, इसको आपको क्लिक कर देना है।
इसको जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ देर बाद ये टिक हो जाएगा। फिर आप वेरीफाई वाले पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाई पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने पूरा पेज खुलकर सामने आ जाएगा, आपका डिटेल्स आ जाएगा, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, इकामा, passport number, nationality, visa number, सारी चीज़ें आ जाएंगी। फिर उसके बाद आपसे मांगा जाएगा कि आप बाई एयर जा रहे हैं, यानी बाई एयर सऊदी में एंट्री करेंगे, या ओवरलैंड यानी ज़मीनी रास्ते से जा रहे हैं, बाई सी यानी समुद्री रास्ते से जा रहे हैं। तो मोस्टली जो भी जा रहे हैं वो फ़्लाइट से जा रहे हैं, क्योंकि बस वाला जो मसला हुआ है तवक्कलना को लेकर कि विदाउट तवक्कलना एंट्री नहीं हो रही बस वालों की, तो फिर हम बाई एयर की ही बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको बाई एयर जो है वो डिफ़ॉल्ट रहेगा, वो ऑलरेडी टिक रहेगा। तो बाई एयर में सबसे पहले आपसे मांगा जाएगा फ़्लाइट नंबर, यानी जो आप फ़्लाइट ले रहे हैं दुबई से रियाद के लिए या दम्माम के लिए या इसके अलावा जिद्दा के लिए, तो आपको फ़्लाइट नंबर इंटर कर देनी है पहले वाले कॉलम में जो आप दिख रहा है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा अराइवल डेट, आपसे पूछा जाएगा कितने तारीख को आप पहुंच रहे हैं, कितने तारीख को आप आ रहे हैं। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा अराइवल डेस्टिनेशन, आप कहाँ पे आ रहे हैं, रियाद आ रहे हैं, जिद्दा आ रहे हैं या दम्माम आ रहे हैं, जहाँ भी आ रहे हैं उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। कौन सी एयरलाइंस से आ रहे हैं आप, एयर अरबिया से आ रहे हैं, सऊदी एयरलाइंस से आ रहे हैं या किससे आ रहे हैं, वो एयरलाइंस आपको सेलेक्ट कर लेना है इसमें कि कौन सी एयरलाइंस से आप सऊदी अरब में एंट्री कर रहे हैं। जिस भी एयरलाइंस से आप एंट्री कर रहे हैं उसको आपको इसमें फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, अगर आपकी फ़्लाइट डायरेक्ट है, मान लीजिए दुबई से रियाद के लिए आपकी जो भी फ़्लाइट है वो डायरेक्ट है तो एक ही फ़्लाइट का नंबर होगा, दो फ़्लाइट का नंबर नहीं होगा। लेकिन अगर आपकी फ़्लाइट वाया है, वाया मान लीजिए आप बहरीन से सऊदी अरब जा रहे हैं, Dubai to Bahrain, Bahrain to Saudi Arabia, तो जो बहरीन से रियाद का फ़्लाइट नंबर होगा वही फ़्लाइट नंबर आपको एंट्री करना है। दुबई से बहरीन वाले का फ़्लाइट नंबर आपको एंट्री नहीं करनी है। उसके बाद जब आप ये कर लेंगे तो फिर I am not a robot वाला ऑप्शन आएगा, इसको आपको क्लिक कर लेना है। ठीक, उसको क्लिक करने के बाद ये जो नियम और शर्तें इनकी जो भी है करेक्ट है, इन्फॉर्मेशन मेरा सब कुछ है, आप चेक कर लीजिएगा। उसके बाद आप ये भी टिक कर दीजिएगा। ये टिक करने के बाद आपको नीचे सबमिट का ये आएगा, सबमिट वाले पे आपको ओके कर देना है। जैसे ही आप सबमिट वाला ओके करेंगे, जैसे ही आप सबमिट करेंगे वैसे ही आपका अराइवल रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और आपको इस तरीके से लेटर आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। तो आप इस तरीके से अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अराइवल रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको ये डिटेल्स मिलेंगे जिसमें आपका passport number, date of birth, इकामा, nationality, registration number, registration date, ये सारी डिटेल्स रहेंगी। इसके अलावा जो आपका फ़्लाइट नंबर है और जो जिस डेट में आप अराइवल कर रहे हैं, ये सारी डिटेल्स आपके अराइवल रजिस्ट्रेशन पर रहेंगी। तो इस तरीके से आप अपना अराइवल का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ध्यान देना है, इंडिया से जब आप दुबई जाएंगे तो इंडिया से दुबई जाने के दरमियान ये रजिस्ट्रेशन आपको नहीं करना है। जब आप दुबई से सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करेंगे तो वहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन आपको कुछ समय पहले फ़्लाइट से आप कर सकते हैं। बहुत ही मस्ट है, बहुत ही ज़रूरी है ये रजिस्ट्रेशन। उम्मीद है दोस्तों जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वो समझ में आई होंगी। फिर भी अगर इस रजिस्ट्रेशन में आपको कोई दिक्कत हो रही हो, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही हो या और आपके जहन में कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।